ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। Kahani Kursi Ki देख रहे हैं आप। देखिए सारी Kahani Kursi Ki ही है कि कुर्सी किसे मिलेगी। 288 सीटों वाली महाराष्ट्र विधानसभा में मुख्यमंत्री किसका होगा, महायुति का होगा या महाविकास अघाड़ी का होगा? इससे लेकर महाविकास अघाड़ी के अंदर ही जिस तरीके की खींचतान है वो हमने आपके सामने रख दी, लेकिन वो सारी खींचतान तो बात की है जब सरकार बन जाएगी। लेकिन एग्जिट पोल जो इशारा दे रहे हैं वो क्या कहते हैं? एग्जिट पोल तो इशारा देते हैं कि सरकार महायुति की बन रही है, मोर और लेस एग्जिट पोल तो यही कह रहे हैं। सर आप एक बार देखें सर, इसको फुल स्क्रीन लेकर आ जाएं। आ, चाहे वो हम मेट्राइज की बात करें, पी मार्क की बात करें, ये देखिए लोक शक्ति मराठी रुद्र ये कह रहा है कि 128 से 142 महायुति और महाविकास अघाड़ी 125 से 140, ये भी आप एवरेज समझिए कि दो बीच में कहीं डुएल कर रहा है, किसी की भी जीत हो सकती है। वहीं मेट्राइज की बात करें 150 से 170, ये महायुति के लिए प्रेडिक्ट कर रहा है, ये अनुमान है। महाविकास अघाड़ी यानी पिछड़ती दिखाई दे रही है। पी मार्क की बात करें तो 137 से एक यहां पर भी महायुति की सरकार बनती दिख रही है अगर आप अपर एज देखेंगे, लेकिन लोअर नंबर आप देखेंगे तो 137 ये भी बहुमत से दूर दिखाई दे रही है। इसी में अदर्स की भूमिका आ जाती है कि अदर्स का परफॉर्मेंस कैसा रहता है, तो आप इसलिए तीसरी लाइन भी देखते चलिएगा कि जितने भी पोल्स हुए हैं उसमें अदर्स की सिचुएशन क्या दिखाई दे रही है। But poll of exit poll अगर आप देखेंगे तो इसमें हर्ष हर्षवर्धन जी एकदम ऐसा दिखाई दे रहा है कि महायुति की जीतने की संभावना ज्यादा है।
नहीं, निश्चित तौर पर। और वैसे तो आ, सर्वे या एग्जिट पोल, उसका हाल ये हो गया है कि एग्जिट पोल वाले भी बीच बीच में अपना आंकड़ा बदलते रहते हैं, इतना डरे हुए हैं, तो इसलिए अब उस पर तो बहुत बात नहीं होती। लेकिन एक सेंटिमेंट के लिहाज से देखें तो महायुति वहां बेटर दिखती है और सरकार बनाती हुई दिखती है। उसके पीछे एक जो अभी हम लोग नाना पटोले और संजय राउत की बात कर रहे थे, पूरे समय ये कहा जाता रहा कि एकनाथ शिंदे नाराज हो जाएंगे, देवेंद्र फडणवीस क्या करेंगे, अजीत पवार की भी महत्वाकांक्षा है, और बाकायदा एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस ने इंटरव्यू में कहा कि हम मुख्यमंत्री की रेस में नहीं है, सरकार बनाना हमारे लिए। दूसरी तरफ क्या था, उद्धव ठाकरे और संजय राउत बार बार कह रहे हैं कि हमारे नाम का अनाउंसमेंट कर दो, और शरद पवार और राहुल गांधी उस पर तैयार नहीं हुए। नाना पटोले तो जाने क्या क्या बोलते रहे। तो मुझे लगता है कि अगर आप थोड़ा लोकसभा से अंतर देखें तो दो तीन बड़े अंतर हैं। एक तो ये कि लोकसभा चुनाव में ओवर कॉन्फिडेंस का शिकार थी भारतीय जनता पार्टी। दूसरा ये कि उस वक्त तुरंत तुरंत एक जिसको कहते हैं ना कि थोड़ी नाराजगी लोगों में, जो गद्दार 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 चला था, जो खास करके शिवसेना शिवसेना और एनसीपी का, तो शरद पवार और उद्धव ठाकरे वहां बेहतर रहे। तीसरा अगर देखें तो हरियाणा का एक चुनाव बीच में आया और उसके बाद जिस तरह का सेंटिमेंट बदला, उसको चाहे आप बटोगे तो कटोगे कह दें, चाहे एक है तो सेफ है कह दें, जिस भी नारे के नाम से आप देखें, एक जो कंसोलिडेशन था वो हुआ।
और जो सबसे बड़ी बात थी कि भारतीय जनता पार्टी की जो वैचारिक अधिष्ठान पर पूरी की पूरी कैंपेन रही वो बहुत सेटल वे में चली, मतलब कहीं वो बिखरती हुई नहीं दिखी। तो मुझे इस वजह से लगता है कि जो पोल ऑफ पोल्स दिखा रहे हैं, जो ज्यादातर पोल दिखा रहे हैं, मतलब सत्तर प्रतिशत पोल कह रहे हैं कि महायुति की सरकार बनेगी, तो वो ज्यादा नजदीक लिखता है सच्चाई के।
ये समीर जी आप भी देख रहे हैं इसमें से, हालांकि ये जो लोक शक्ति मराठी रुद्र का है, मुझे न जाने क्यों इसकी तरफ ज्यादा ऐसा लग रहा है कि ये मुकाबला बड़ा कांटे का था। तीन तीन की पार्टी के बीच का ये गठबंधन, उसके बीच में अड़तीस सीटें ऐसी है जहां पर वोट जिहाद का मुद्दा खूब जोर शोर से चला। वोट जिहाद का मुद्दा आप ये कह लें, लेकिन मुस्लिम बहुल सीटें, अगर इन अड़तीस सीटों पर भी मुस्लिम वोट का कंसोलिडेशन जो कि हंड्रेड परसेंट हुआ ही होगा, इसके लिए तो आपको किसी सर्वे का भी इंतजार नहीं करना है, आपको सोचना नहीं है कि ये लोग शायद महायुति के, लेकिन उसका जो आ, अगर कहें काउंटर पोलराइजेशन है, क्या वो हो पाया?
देखिए मुझे लगता है ये तो तेईस तारीख को क्लियर होगा कि मतलब किस तरीके से, लेकिन नहीं मैं आगे बता रहा हूँ, लेकिन आपके प्रश्न का जवाब दे रहा हूँ मैं, मैंने पहले ही मतलब बोल दिया वो, लेकिन मैं इसका आपके प्रश्न का जवाब दे रहा हूँ।
ये सबसे अच्छा जवाब है।
देखिए जिस तरीके से लगातार ये चला कि वोट जिहाद का देवेंद्र फडणवीस ने जिस तरीके से जिक्र किया, जिस तरीके से दिखा कि उद्धव ठाकरे के नेता मुस्लिम नेताओं के साथ बैठक कर रहे हैं और वोट के लिए जिस तरीके से बात कर रहे हैं, तो जो सेंटिमेंट गया है कि भाई एक तरफा मुस्लिम वोट के लिए जिस तरीके से उद्धव ठाकरे ने मतलब पूरी ताकत लगाई है, कांग्रेस और शरद पवार उसके ऊपर पूरी तरीके से कोशिश कर रहे हैं, तो जिस तरीके से धर्मयुद्ध की बात जब देवेंद्र फडणवीस ने की वहां पर, और योगी आदित्यनाथ ने तो बटेंगे तो कटेंगे का जिक्र किया, फिर प्रधानमंत्री मोदी का, का एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे का जिक्र हुआ है, तो मुझे लग रहा है कि इसका असर जरूर हुआ है। हालांकि कितना असर हुआ यह कहना मुश्किल है, क्योंकि इस बार कई योजनाएं भी ऐसी थी कि जो मतलब बहुत अच्छी योजनाएं रही महिलाओं को लेकर, तो उसका असर देखने को मिलेगा। लेकिन ये बात भी सही है कि दो हज़ार चौबीस का जिस तरीके से परिणाम आया था उससे बहुत बेहतर महायुति के पक्ष में परिणाम जाता हुआ मुझे दिख रहा है। दो तीन पॉकेट्स ऐसे हैं जहां महायुति को थोड़ा
चलिए नंबर दीजिए, कितना बेहतर?
आ, मुझे लग रहा है कि महायुति मेजोरिटी के आसपास पहुंचती हुई दिख रही है, हालांकि बहुत फर्क नहीं है। मुझे लगता है कि जो सर्वे है उसमें एक भास्कर का सर्वे भी बहुत एक्यूरेट सर्वे लग रहा है।
मेजॉरिटी के पास, लेकिन खुद गठबंधन मेजॉरिटी नहीं लेकर आएगा, उसे अदर्स का साथ चाहिएगा। क्या मैं ये सही, आप जो कहना चाह रहे हैं ये मतलब है?
मतलब मुझे लगता है कि अगर 288 सीट से अगर विधानसभा की, तो महायुति मुझे लग रहा है 145 से 150 के बीच में कहीं रह सकता है।
हम्म एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचास
फिर तो सरकार बनी गई ना, और कितने?
इतना ही तो चाहिए।
तो सरकार तो बनी गई। हाँ देवेंद्र, आपका आकलन, नंबर आप भले ही ना दें, लेकिन कम से कम ये बताएं कि ये काउंटर पोलराइजेशन हुआ भी है या नहीं हुआ है।
नहीं, इसमें कई चीज़ें होती हैं मीनाक्षी, जब इस तरह की नैरेटिव गढ़े जाते हैं। सबसे पहले आप ये सोचो कि ये क्यों बोलना पड़ा, बोलने की क्या ज़रूरत थी। इस बार का महाराष्ट्र इलेक्शन अपेक्षाकृत शांत था, साइलेंट था दोनों ही पक्षों की तरफ से। तो वहाँ एक चिंता हुई कि कोई खास एक नैरेटिव ड्राइव नहीं कर रहा है इसको। अपोजिशन का भी दो मुद्दा मैंने बताया कि वही दो मुद्दे थे, वो भी कोई ऐसा करंट नहीं पैदा कर रहे थे, पुराने मुद्दे सब रह गए थे। तो वहाँ पे एक करंट पैदा करने की कोशिश की गई। अब बड़ा मसला ये रहता है कि जो करंट पैदा करने की कोशिश की जा रही है, क्या वो मीडिया में ही है या लोगों के बीच तक जाता है। अगर आप डिबेट कर लें और नेता कुछ कुछ बयान दे रहे हैं, क्या उतने तक सीमित है या ग्राउंड तक पहुंचा?
हम्म।
कम से कम आप ये मान के चल सकती हैं कि मराठावाड़ा विदर्भ में तो वो कोई इशू था नहीं।
कोई था ही नहीं।
और वैसे कंडीशन में आप समझ सकते हैं कि इतने बड़े पॉकेट में,
वो तो हमारे रिपोर्टर्स भी उस वक्त जब हम थे तो ज्यादातर वोटर्स का विदर्भ के तो यही कहना था कि इन सबसे हमें कोई मतलब नहीं है।
और बिल्कुल, और उस कंडीशन में आप समझ सकते हैं कि इन मुद्दों का तो कोई मतलब ही नहीं रह जाता है। कुछ खास पॉकेट में हो सकता है कुछ चीज़ें असर हो जाए, जैसे मान लीजिए कि साइना एनसी जिस सीट पे चुनाव लड़ रही हैं, वहाँ लगभग पचपन फीसदी के आसपास मुस्लिम है मुंब्रा वाली सीट पे, तो वहाँ पर अगर मुस्लिम वोट में बिखरा हो तो फिर बटेंगे तो कटेंगे जैसा नारा अगर एकजुट कर दिया तो उन सारी सीटों का फायदा होता है, लेकिन वो लिमिटेड है।
जी। जी।
ऐसा नहीं है कि अक्रॉस द स्टेट इस नैरेटिव के आधार पर ये चुनाव हुआ। ये ज़रूर है कि चुनाव लड़ने के हिसाब से देखें तो बीजेपी गठबंधन यानी कि महायुति गठबंधन ने एक शानदार तरीके से चुनाव लड़ा है और जो जो चुनाव जीतने के लिए किया जाना चाहिए टेबल पे वो सारा काम कर रहे थे। दूसरी तरफ महाविकास अघाड़ी की बात करें तो उनमें सब कुछ बिखरा हुआ था। हाँ, लेकिन अगर जनता आपके साथ आ जाती है तो फिर इन सब चीज़ों का कोई बहुत मतलब नहीं रह जाता।
आप खुद में टूटे भले हुए हो, लेकिन जनता अगर आपको जोड़ने पर तुली हुई हो तो ऐसे ही तो महाविकास अघाड़ी और महायुति बन गई। किसने सोचा था शिवसेना टूटेगी, किसने सोचा था एनसीपी टूट जाएगी, लेकिन ये भी टूट गए। आ, एक बार हम उत्तर महाराष्ट्र का भी डेटा आपके सामने रख दें। नॉर्थ महाराष्ट्र को लेकर क्या तस्वीर है? 35 सीटों में महायुति 20 से 23 सीटें लाती हुई दिखाई दे रही है। वैसे भी ये बेल्ट विजय जी बीजेपी के लिए स्ट्रांग है।
भारतीय जनता पार्टी के लिए, बीजेपी के लिए स्ट्रांग बेल्ट है और नासिक जलगांव, और ये बेहतर है कि इस तरह का परफॉर्म यहाँ पर कर रहे हैं।
नासिक जलगांव वाली है धुले।
फिर नासिक में छगन भुजबल साहब भी आजकल तो इधर ही आ गए हैं, तो नहीं अभी अभी तो इधर ही हैं शायद, क्यों सर?
आजकल तो कौन किधर चला गया है चुनाव होते होते।
इस, इस डाटा पे
ना
जी जी जी।
नॉर्थ महाराष्ट्र वाले पे आप ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट बेट कर सकती हैं कि हाँ महायुति मिनिमम बीस पे आएगा।
हाँ तो
बीस से उनकी काउंटिंग शुरू होगी, बाईस तेईस चौबीस पच्चीस जहाँ तक
हाँ तो नहीं ये तो इलाका ही उनका है ना, लेकिन अभी
अच्छा, ये
जाएगा।
मैं जिक्र कर रहा था
ऊपर और जा सकती है, तेईस चौबीस पच्चीस तक जा सकती है।
हाँ वो हाँ
जा सकती होगी वहाँ पर उत्तर महाराष्ट्र में तो हो सकती।
और ठाणे कोंकण में, ठाणे कोंकण का भी डेटा दिखा दें
थाने कोंकण भी बेहतर किया है क्योंकि पहले शिवसेना का गढ़ होता था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और शिंदे दोनों मिलकर बेहतर कर सकते हैं। कह रहा हूँ कि केवल पश्चिम महाराष्ट्र, विदर्भ और मराठवाड़ा ये तय करेगा कि महाविकास अघाड़ी कैसे सरकार बनाएगा। बाकी जो इलाके हैं वो तय करेंगे कि महायुति कैसे आता है। लेकिन अभी समीर जी जिक्र कर रहे थे भास्कर का, तो मैं भास्कर के पोल पर देख रहा हूँ, उसमें महायुति तो पीछे है, 125 से 140 सीटों पर है और महाविकास अघाड़ी 135 से 150 सीटों पर है।
सर। अगर लेकिन 130 से 35 भी ले आए तो भी अदर्स का अगर साथ आ जाता है, जैसे देवेंद्र बता रहे हैं कि कम से कम 50 सीटें, 50 क्लोज फाइट वाली सीटें हैं जो कहीं भी
पचास क्लोज फाइट वाली है, हाँ जो कहीं भी जा सकती है। लेकिन पचास को अगर
चालीस पचास तो
जा सकती है,
समझना है तो इस हिसाब से समझिए कि इनमें से कोई भी डाटा गलत हो सकता है, क्योंकि उस, उस पचास के आधार का आप कैसे उसका नतीजा आकलन कर सकते हैं।
कोई भी गलत, बहुत बड़ा नंबर है।
हाँ सही हो गया तो तुक्का, गलत हुआ तो तुक्का।
नहीं, लेकिन जो हम एक बात समझना चाहिए कि बटेंगे कटेंगे के नारे की बात कर रहे हैं, बटेंगे कटेंगे का नारा काम करेगा तो वो भारतीय जनता पार्टी को फायदा कर सकता है, लेकिन इसका जो मुस्लिम वोटर्स है उसका जो कंसोलिडेशन है उस पर कोई असर नहीं पड़ रहा है।
जी जी,
आप ये समझ रहे हो कि उस कंसोलिडेशन में कोई फर्क पड़ जाएगा?
नहीं, वो तो ऑलरेडी कंसोलिडेटेड है, मुझे
हाँ कंसोलिडेट है।
उन्हें बताने
लगता है उसमें तो कोई,
होता भी नहीं है।
की जरूरत नहीं है,
हाँ
हाँ,
नहीं नहीं, जरूरत क्या नहीं, जैसे अभी आप बार बार इस बात का जिक्र कर,
वो तो भाई लोक लोकसभा ने वो दिखा ही दिया ना।
आप उसका एग्जिट पोल मुझसे ले लीजिए, मैं बोल देती हूँ। <laughs> उसका एग्जिट पोल मैं गारंटी से दे देती हूँ।
नहीं, लोक लोकसभा ने वो दिखा ही दिया ना, लोकसभा ने तो
नहीं नहीं, कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन का मतलब जैसे नवाब मलिक और अबू आजमी की सीट है,
जी जी,
हाँ वो बता
वो
तो उसमें यदि
पाना कठिन है
बिल्कुल ठीक है।
आप ये नहीं, मैं बता रहा हूं ना कि उसमें ये कतई नहीं होगा कि वो शिवसेना जीत जाए सीट। वहां पर जो मुस्लिम वोटर है वो तय करेगा कि कौन सा कैंडिडेट, चाहे वो अबू आजमी हो या नवाब मलिक हो, कोई
किसको जिताना है।
जी
भी हो या कोई और तीसरा भी हो सकता है, किसको कौन जीत रहा है वो उसकी तरफ जाएंगे। आप सोच रहे हो कि वो पांच मुस्लिम कैंडिडेट, वहां पर पांच मुस्लिम कैंडिडेट है, तो पांच मुस्लिम कैंडिडेट का फायदा किसी नॉन मुस्लिम को हो जाएगा, ऐसा मुझे नहीं लगता।
जी जी जी।
मैं उस कंसोलिडेशन की बात करूं, बाकी तो जो हो रहा है वो
अब मैं जल्दी से ठाणे और कोंकण को लेकर हर्षवर्धन जी छोटा सा रिएक्शन, उसके बाद फिर बात झारखंड की भी सीटों की होगी, वहां किसकी बन रही है सरकार, लेकिन पहले ठाणे कोंकण,
नहीं, मुझे लगता है ठाणे कोंकण भारतीय जनता पार्टी और शिंदे का बहुत स्ट्रांग होल्ड है। यहाँ रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग, एक तरह से कहें कि राणे, शिंदे और बीजेपी, इनका ये स्ट्रांग होल्ड है। और ये मूल रूप से क्या है, ये जो कोंकण का इलाका है, यहाँ मूल रूप से जो बाला साहब ठाकरे वाली शिवसेना का, जिसको मराठी मानुष जो हिंदुत्व के साथ आता था, उसका ये बहुत स्ट्रांग होल्ड है।
उसका
ये हमेशा से हिस्टोरिकली रहा, जब वो बहुत कम सीटें जीतते थे तो भी, और अभी तो एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री हैं तो उसका भी एक लाभ उनको मिलेगा ही मिलेगा।
आप इसमें कुछ ऐड करना चाहेंगे देवेंद्र, ठाणे कोंकण को लेकर?
इसमें यह है कि जैसे उस रीजन की अगर बात कर लें तो लगभग तेरह सीटें ऐसी हैं जहां पर महायुति हंड्रेड परसेंट जीत रही है, दस सीट ऐसे है जहां पे महाविकास अघाड़ी काफ़ी अच्छे पोजीशन में नज़र आ रहा है, छः अदर्स के लिए है और दस पे क्लोज फाइट है। वो जिधर स्विंग किया उसका एडवांटेज, अगर वो दस महायुति के साथ आ गया तो महायुति तेईस चौबीस पे पहुंच जाएगी, महाविकास अघाड़ी के पास गया तो महाविकास अघाड़ी बीस के आसपास पहुंच जाएगी।
जी, ये जो पोल ऑफ एग्जिट पोल में ठाणे कोंकण दिखा रहा है, मिनिमम तेईस तो दिखा ही रहा है और मैक्सिमम 46, ये मैक्सिमम 46 तक
नहीं नहीं, थर्टी नाइन सीट ही है
थर्टी नाइन से
कैसे पहुंच गया?
उसमें।
फोर्टी सिक्स कैसे कर
39, वही मैं मैं हैरान हो रही हूँ, डेटा ही का <laughs> ओवर एक्साइटेड डेटा हो गया ये भी। <laughs> चलिए अब जल्दी से बात कर लेते हैं झारखंड की। झारखंड की सिचुएशन क्या है इस बार? झारखंड में चुनाव का मुद्दा रहा धर्मांतरण का मुद्दा रहा, रोटी बेटी का मुद्दा रहा, वोट जिहाद के साथ साथ लव जिहाद का भी, लैंड जिहाद का भी। लेकिन क्या ये मुद्दे वहां पर काम किए? और जैसा भी थोड़ी देर पहले हम चर्चा कर रहे थे महाराष्ट्र को लेकर कि वहां पर लाडकी बहन योजना का असर क्या दिखाई देगा, एक डेटा का इंतजार इस वक्त बीजेपी भी कर रही है, हम भी कर रहे हैं कि महिलाओं का वोट किस तरफ गया। ठीक इसी तरीके से झारखंड में भी ये वोट बहुत इंपॉर्टेंट है। मैया क्या योजना चल रही थी वहां पे?
मैया सम्मान
मैया सम्मान
मैया
मैया सम्मान योजना। तो मैया सम्मान योजना का असर किस तरीके से दिखाई दिया है? क्योंकि महिलाओं का वोट ज्यादातर आप देखेंगे एक तरफ जो योजना उन्हें पसंद आ गई, फिर घर वालों का वोट एक तरफ हो सकता है, लेकिन महिलाओं का वोट एक तरफ ही जाएगा, वो फिर घर वालों के साथ नहीं खड़ा होता। तो अभी आपके सामने इस वक्त जो एग्जिट पोल्स हैं उसका डेटा मैं पढ़ देती हूं। एक्सिस माई इंडिया ये कह रहा है कि एनडीए को 25 सीट आ सकती है, लेकिन सरकार इंडिया अलायंस की बनती हुई दिखाई दे रही है। तिरपन सीटें दिखाई दे रही है, इक्यासी विधानसभा सीटों की ये असेंबली और बहुमत का आंकड़ा इकतालीस का। अगर मेट्राइज की बात करें तो बयालीस से सैंतालीस सीट एनडीए को जाती दिखाई दे रही है, पच्चीस से तीस इंडिया अलायंस को। पी मार्क का डेटा आप देखें, उनका अनुमान यह है कि इकतीस से चालीस सीटें आ सकती हैं एनडीए गठबंधन को, तो वहीं सैंतीस से सैंतालीस सीट इंडिया अलायंस को। इसी तरीके से पीपल्स पल्स और जेवीसी का। लेकिन पोल ऑफ एग्जिट पोल्स की अगर बात करें तो यहां पर भी मामला 50-50 का देवेंद्र दिखाई दे रहा है।
और उसकी वजह मीनाक्षी जैसे यहाँ भी ये आ रही है, जो सबसे बड़ा फैक्टर यहाँ पे यही होगा जिसको आप पढ़ नहीं सकते, इसको रीड नहीं कर सकते, कि वही मैया सम्मान योजना, उसका असर कितना रहा है।
जी।
क्या वो असर तो है ही, पहले से पहले से योजना चली आ रही है। हालांकि गोगो सम्मान योजना बीजेपी ने लॉन्च किया, एनडीए ने, और उसमें धनराशि भी बढ़ाई गई, लेकिन जब आप ऑलरेडी दे रहे होते हो तो एक समर्थन रहता है। और झारखंड जैसे गरीब प्रदेश के लिहाज से, खासतौर पर आदिवासी महिलाओं की अगर बात करें तो दो हज़ार रुपये बहुत बड़ी धनराशि होती है।
जी।
ग्रामीण इलाकों में तो दो हज़ार, तीन से चार हज़ार रुपये पूरे महीने में वो खर्च करते होंगे। तो इतना बड़ा अगर एडवांटेज ऑलरेडी उनके पास है तो उसको आप रीड नहीं कर सकते। रह गई बात आपकी पार्टियां क्या सोच रही हैं, बीजेपी के हिसाब से पहले बात करें तो बीजेपी ये मान के चल रही है डिस्क्लेमर के साथ कि अगर मैया सम्मान योजना कोई बहुत बड़ा करंट ना हो, करंट तो मान रहे हैं, बहुत बड़ा करंट अगेंस्ट में ना हो, तो अड़तीस से बयालीस तक वो जा सकते हैं। अगर इस करंट ने, क्योंकि महाराष्ट्र में अगर लाड़की योजना महायुति के पक्ष में काम करेगी तो झारखंड में क्यों नहीं हेमंत सोरेन के पक्ष में काम करेगी, और वहाँ पे अगर वो करंट रहा तो पहला जो सर्वे था वो सही हो सकता है।
जी।
अन्यथा अगर वो सामान्य रहा तो फिर उस कंडीशन में आप देखेंगे कि अड़तीस से बयालीस के आसपास बीजेपी सीटें ला सकती है। दूसरे पक्ष की अगर बात कर लें तो उसमें हेमंत सोरेन बहुत अच्छा करेंगे, उसमें कोई दो राय नहीं, सीटों की संख्या उनकी बहुत अच्छी रहेगी।
जी।
वहाँ पर एक चिंता यह है कि कांग्रेस शायद इस बार डबल डिजिट ना जा पाए। खराब कंडीशन में मैं कह रहा हूँ कि अगर मैया सम्मान अगर मैया सम्मान योजना काम नहीं किया तो वहाँ पे नुकसान उसको ये दिखेगा, अगर काम किया तब तो फिर दोनों के लिहाज से फायदेमंद होगा।
कांग्रेस के घटेंगे, जेएमएम के बढ़ेंगे, अगर काम, अच्छा काम नहीं करते। हम्म, आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि <clears throat> जिस तरीके झारखंड के परिणाम दिखा रहा है तो हेमंत सोरेन के खिलाफ जो कहा गया था कि एंटी इनकम्बेंसी है, करप्शन का हेमंत सोरेन के ऊपर आरोप लगा था, भारतीय जनता पार्टी ने आज उसके साथ गठबंधन कर लिया, बाबूलाल मरांडी को आप लेकर आ गए, हेमंत विश्व शर्मा और शिवराज सिंह चौहान ने वहां पर प्रचार अभियान की कमान संभाली, आप शिबू सोरेन की बहू को लेके आए, मधु कोड़ा की पत्नी को आप लेकर आ गए, तो इतना सब करने के बाद भी अगर हेमंत सोरेन जो प्रदर्शन कर रहे हैं, इतना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, मुझे लगता है तो इसका लगता है कि जो उनके मैया सम्मान योजना है उसका जमीनी स्तर पर उसका असर काम कर रहा है।
उसी का असर।
और ये मुझे लगता है कि जिस तरीके से हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया था, हो सकता है आदिवासियों में इस बात के लेकर नाराजगी हो कि हेमंत सोरेन को गलत तरीके से गिरफ्तार किया और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से उनको जिस तरीके से बेल मिली है, तो अट्ठाईस सीटें आदिवासियों की वहां से आरक्षित सीटें आती है। पिछली बार भारतीय जनता पार्टी खाली दो सीटें जीती थी, लोकसभा में तो पांचों आरक्षित सीटें आ रही है। तो हो सकता है अगर ये सेंटिमेंट चला वहां पर।
आप ये कह रहे हैं कि सेंटिमेंट आदिवासी बेल्ट में अभी भी हेमंत सोरेन के लिए ज्यादा है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने इसे मुद्दा नहीं बनाया करप्शन का। अगर भारतीय जनता पार्टी का प्रचार अभियान देखेंगे तो कहीं पर भी उन्होंने हेमंत सोरेन पे बहुत हमला, तो यही डर था कि आदि बिल्कुल, लेकिन वही इसलिए को डर था कि कहीं आदिवासी खिलाफ न चला जाए।
सर, करप्शन का मुद्दा बनाते कैसे? ईडी ने इतना कुछ करके देख लिया, लेकिन आज बाहर आजाद एकदम चुनाव धाकड़ लड़ रहे थे।
तो मुझे लगता है कि आदिवासी में यह सेंटिमेंट गया हुआ कि हेमंत सोरेन को गलत तरीके से गिरफ्तार किया गया होगा और चंपई सोरेन को लाकर जो भारतीय जनता पार्टी का लग रहा था कि हमने मास्टर स्ट्रोक चलाए, चंपई सोरेन आ गए तो अब आ, हमें बहुत एक बेनिफिट होगा आदिवासी सीटों पर जिस क्षेत्र से वो आते हैं। मुझे लग रहा है कि वो भी फिर बहुत असर नहीं कर रहा है चंपई सोरेन का।
ठीक है, एक एक करके फिर हम अलग अलग बेल्ट्स की बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले बाबूलाल मरांडी जो कि ऐसा चर्चा में है कि वो प्रेफरेंशियल सीएम कैंडिडेट हैं, अगर बीजेपी की सरकार बन जाती है, एनडीए की सरकार वहां पर बन जाती है, वो क्या कह रहे हैं वो भी सुने। और शिवराज सिंह चौहान जिनके हाथों में कमान थी झारखंड में एक बार फिर से विजय पताका लहराने की, उनका क्या कहना है वो भी सुने।
एग्जिट पोल अपनी जगह पर है कि ना, हम लोगों के जो कार्यकर्ता काम कर रहे थे, क्षेत्र में मेहनत कर रहे थे, उन कार्यकर्ताओं से हम सब लोगों ने जो फीडबैक लिया है और उस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि झारखंड में इस दफ़ा चुनाव का जो परिणाम होगा वो इक्यावन प्लस सीटें भारतीय जनता पार्टी और एनडीए गठबंधन को आएगी। जब सारे परिणाम आ जाएंगे उसके बाद विधायक दल बैठेगी और इसके बाद तय करके, हाँ, स्वाभाविक है चर्चा लोग करते, चूँकि प्रदेश अध्यक्ष हैं तो चर्चा करेंगे लोग। यहाँ तो विशुद्ध चेहरा होगा वो झारखंडी चेहरा होगा।
ये महसूस कर रहे हैं कि झारखंड की जनता ने संपूर्ण प्यार की वर्षा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर की है, क्योंकि उनमें विश्वास है। भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को सरकार में लाने के लिए जनता ने वोट किया है, तो निश्चित तौर पर हम सरकार बना रहे हैं झारखंड की तस्वीर और यहाँ की जनता की तकदीर बदलने के लिए। सभी इलाकों में मजबूत है, चाहे कोल्हान हो चाहे संथाल हो, आश्चर्यजनक परिणाम आएंगे, हमारा शानदार बहुमत आएगा।
ये ये बातें शानदार बहुमत की और उसके बाद हर्षवर्धन जी, संथाल से आने वाले दो चेहरे जो इस वक्त आपके सामने है, दर्शकों के सामने भी है, दोनों के ही चेहरे कितने महत्वपूर्ण हैं इस इलेक्शन में, इसमें मुझे कुछ और कहने की जरूरत नहीं है, लेकिन 51 तक आंकड़ा जा सकता है, एक बहुत बड़ा दावा नहीं हो गया?
नहीं, इतना बड़ा नंबर होगा ये थोड़ा मुश्किल है। और जो अभी समीर जी ने कहा भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार का मुद्दा बीजेपी ने खूब बनाया था, सफल नहीं हुआ। ईडी की जांच से लेकर राजभवन में जिस तरह से हेमंत सोरेन ने त्यागपत्र दिया था, उसके बाद उनके सारे सिपाह सालार छोड़ छोड़कर जो आए भी तो उनके साथ लोग उस तरह से आते नहीं दिखे, चाहे चंपाई सोरेन हो चाहे सीता सोरेन। लेकिन भाजपा ने अपनी वो कमियां दूर करने की कोशिश जरूर की, जिसको लेकर वो चिंतित थी कि भाई हम आदिवासी क्षेत्रों में अगर जीतेंगे ही नहीं तो फिर वो गैर आदिवासी पर बहुमत हमें नहीं मिलने वाला है। हेमंत सोरेन की छवि पर भ्रष्टाचार का कोई असर नहीं था, लेकिन हाँ, ये जो मुद्दा है जिसको रोटी बेटी माटी करके कैंपेन चलाया, जिसको आदिवासी बेटी और घुसपैठिया जमाई करके कैंपेन चलाया, जो उनकी जमीन गिफ्ट डीड के नाम पर दे देने का मुद्दा चलाया, ये मुद्दे वहां पर करंट के तौर पर दिख रहे थे। अब अगर वो जमीन पर उतरते हैं तो निश्चित तौर पर जो भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली एनडीए है उसकी सरकार बनेगी। अगर वो मुद्दे नहीं बने, क्योंकि हेमंत सोरेन इंटैक्ट हैं, वो अपनी जगह तब भी खड़े थे। और अगर पूरे चुनावी कैंपेन में देखिए तो ना तो शिवराज सिंह चौहान, ना हेमंत विश्व शर्मा और बाबूलाल मरांडी जी, तो लग रहा है कोई दबाव उनके ऊपर भी आ गया तो दाढ़ी वाड़ी बढ़ा रहे हैं।
दाढ़ी का।